नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप सब देख रहे हैं Manchaha news और मैं आपके साथ Ankit Singh Chauhan. Big Bash League 2020 यानी कि Australia League, जिसमें एक ऐसा वाकया हुआ जहां आज तक किसी Umpire ने भी ना सोचा होगा और ना ही कभी किसी दर्शक ने सोचा होगा। आखिर ये वाकया है क्या, आइए हम बताते हैं पूरा वाकया आपको। Australia T twenty cricket tournament Big Bash League में होबार्ट के कप्तान मैथ्यू वेड को दो फील्डरों की मदद से कैच किए जाने पर नियमों को लेकर भ्रम की स्थिति पैदा हो गई। हालांकि एमसीसी ने Umpire को आउट वाले फैसले को सही बताया, लेकिन यह मामला तब और तूल पकड़ता गया जब होबार्ट ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 14.4 ओवर में वेड की पारी से पाँच विकेट पहले अंठानवे रन बनाए थे। तब वेड इकसठ रनों पर खेल रहे थे। जब उन्होंने गेंद को लॉन्ग लॉन्ग ऑन सीमा रेखा की तरफ उछाला तो ब्रिस्बेन की तरफ से मैट रेनॉस सीमा रेखा के बेहद करीब फील्डिंग कर रहे थे। उन्होंने गेंद को कैच कर ली, लेकिन वह संतुलन नहीं बना सके और जब वह खुद पर संतुलन नहीं बना पाए तो सीमा रेखा पार जाने से पहले उन्होंने गेंद हवा में उछाल दी। इसके बाद उन्होंने सीमा रेखा के पार गिरे गिर रही गेंद को उछलकर हाथ से मारा और जिसे सीमा रेखा के अंदर टॉम बैंटन ने कैच कर लिया, जो डीप मिड विकेट की तरफ से फील्डिंग कर रहे थे और दौड़ते हुए अपने साथी के पास मिड विकेट पहुंचे थे। तीसरे Umpire ने लंबे समय तक वीडियो को देखने के बाद वेड को आउट दिया, जो इससे पहले ही क्रीज छोड़ चुके थे। इस मैच में लगातार हो रहे विवाद के बाद जब Umpire ने तीसरे Umpire का निर्णय लिया और इसके बाद वेड ने मैच के प्रचारक चैनल से कहा कि मुझे नियम के बारे में वास्तव में पता नहीं है। एक बार जब वो सीमा रेखा के पार चला गया तो मुझे नहीं पता कि उस गेंद को छूने की इजाज़त है या नहीं। अंपायरों ने कहा कि उसे ऐसा अधिकार था और जब उन्होंने मुझे बताया कि वह सीमा रेखा के बाहर जाकर उसे उछाल कर वापस सीमा रेखा के अंदर भेज सकता है तो मैं समझ गया कि मैं आउट हूँ। नियमों के 2017 के अपडेट में अगर आपको बता दूं तो बाउंड्री और हवा में उछल उछलने वाले क्षेत्ररक्षक का प्रावधान था। क्रिकेट नियमों के संरक्षक मेरीबोन क्रिकेट क्लब यानी कि एमसीसी ने ट्वीट किया कि नियम 19.5 के अंतर्गत यह कैच वैध माना जाता है। इसी प्रकार की और भी खबरों से बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ बने रहिए। नमस्कार।